Using the ultimate class frequencies, find the frequencies of the remaining classes and the total number of observations. तो यहाँ पर हमें ये चार अल्टीमेट क्लास फ्रीक्वेंसीज दी है, हमें बाकी की क्लास फ्रीक्वेंसीज ढूंढनी है and total number of observations ये भी हमें फाइंड करना है। तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे with the help of contingency table या फिर द टू वे टेबल। तो वो टेबल पहले बना लेते हैं। यहाँ पर आएगा ए अल्फा और फिर टोटल, और इस तरफ यहाँ पर आएगा बी, अब इसे नीचे लिख लेते हैं यहाँ पे, फिर आएगा beta and then total. So lines बना लेते हैं हम, ये ए अल्फा टोटल, फिर यहाँ पे सॉरी ये बी बीटा टोटल, देन ये एक रो हो गया, नेक्स्ट ये वाला रो एंड दो कॉलम्स हमारे यहाँ पे, एक ये ए का कॉलम, एक आएगा अल्फा का कॉलम। एंड अभी ये हम अल्टीमेट फ्रीक्वेंसीज यहाँ पे लिख लेते हैं। यहाँ फ्रीक्वेंसी आएगी ए बी की, यहाँ पे अल्फा बी, यहाँ पे ए बीटा, यहाँ फ्रीक्वेंसी आएगी ए बीटा की और यहाँ पे अल्फा बीटा की। अब A B plus alpha B, यहाँ पे हमें टोटल मिलेगा बी का। Then A beta and alpha beta, जो कॉमन लेटर है वो लिखना है यहाँ पे। तो यहाँ टोटल फ्रीक्वेंसी आएगी बीटा की। कॉलम वाइज ऐड करते हैं, A B plus A beta, यहाँ हमें टोटल मिलेगा ए का। Then alpha B and alpha beta, यहाँ हमें टोटल मिलेगा अल्फा का। And A plus alpha B plus beta दोनों होता है एन। तो अभी जो वैल्यूज हमें दी है वो हम यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। ए बी, ये मैं रेड में लिख देता हूँ, इसकी फ्रीक्वेंसी है हंड्रेड। ए बीटा, इसकी फ्रीक्वेंसी दी हुई है फिफ्टी। अल्फा बी, ये फ्रीक्वेंसी है एटी एंड अल्फा बीटा ये फ्रीक्वेंसी है फोर्टी। अब ये ऐड करते हैं तो यहाँ पर एक अलग कलर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे टोटल 100 प्लस 80 ये टोटल आ जाएगा 180, 50 प्लस 40 ये टोटल आएगा 90, then 100 plus 150 sorry plus 50 तो ये हो जाएगा 150 and 80 plus 40 that is 120 and आखिर में n, सो 180 प्लस 90 ये ऐड करते हैं तो ये आ जाता है 270, या फिर 150 प्लस 120, यहाँ से भी हमें n की वैल्यू मिल जाती है। तो ये है हमारी चार रिमेनिंग क्लास फ्रीक्वेंसीज और ये है हमारे टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस।